भारत विविदता का दर्बन एकता की मोरत और लोक तंत्र की जननी यहां गणतांत्रिक विवस्थाओं के उदाहरण है वेदों में वैशाली की गण परिशत के उत्कोचों में आचारी चानक्य के अर्थ शास्त्र में उत्तरा मेरूर के शिला लेखों में वर्णित चोल सामराज्जी की पंचायत विवस्था में उनकी गणम और वार्यम विवस्था में भगवान बस्वेश्वर की अनुभव मन्टपम की धारणा में गण सभा गणपती समिती लोकपाल जैसे शब्द भारत में हजारों साल से अस्तित्व रखते हैं स्वरूप बदलता रहा संसकार नहीं बदलते समय के साथ भारत बना विश्व का सबसे विशाल लोकतन्त जिसका साक्षी बना हमारा संसत्भवन करीब एक शताब्दी पहले 1927 में आप निवेशिक हितों के लिए ये काउंसल हाउस बना देश आजाद हुआ ये भारत की संसत्भणी यहीं पर हमारा संविधान रचा गया आज यहीं से लोकसभा के 545 और राज्यसभा के 245 सदस से भारत के नागरिकों का प्रतनिधित्व करते हैं विशार विमर्ष की तंदरुस्त प्रक्रिया से देश को दिशा दिखाती है ये गोल आकार संसत्भण इतिहास की कई अभूत पूर्व उपलब्धियों का साक्षी संसत्भण समय के साथ यहां पर्याप्थ जगह और सुविधाओं का अभाव होने लगा था आधुनिक तक्नीक का क्रियानवयन चुनोती पूर्ण हो रहा था ऐसे में विगत कई दशकों से कई सरकारों ने नए भवन की आवशक्ता को महसूस किया पर इसे साकार करने का साहस किया गया माननिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रित्व में और 10 दिसंबर 2020 को संसत्त के नव निर्मित भवन की आधारशिला रखी गई थाई वर्ष से भी कम समय में 65,000 वर्ग मीटर में पहले इस भवन का लगभग 60,000 श्रमवीरों द्वारा 23,000,000 मानब दिवस से भी अधिक स्रिजित रोजगार से निर्मान कार्य पूरा किया गया जो अपने आप में कीर्तिमान है भारतियों द्वारा भारतियता के विचार से ओतपोत भारत के संसद भवन के निर्मान का शुवारम हमारी लोकतांत्रित परंपराओं के सबसे एहम पड़ाओं में से एक है नए भारत के हर नागरिक की आकांग्शाओं और उज्ज्वल भविष्य को समर्पित संसद के नए भवन का निर्मान मौजूदा संसद भवन के प्रांगण में ही किया गया है आने वाले समय में संसद के नए और मौजूदा भवन एक दूसरे के पूरक होंगे इस भवन में प्रवेश के छेह द्वार हैं जो भारतिय सभ्यता के अनुसार प्रकृती को अपनी कृतग्यता व्यक्त करते हैं मकर और हंस यानी जल को नमन शारदुल और गर्व यानी नभ को नमसकार अश्व और गज यानी थल को प्रणाव संसत के नए भवन का नया विराथ लोकसभा कक्ष जो राष्ट्रिय पक्षी मोर से प्रेरित है इसका आकार मौजूदा लोकसभा से लगभग दो गुना बड़ा है नया राज्यसभा कक्ष राष्ट्रिय पुष्ट कमल से प्रेरित है जिसका आकार भी मौजूदा राज्यसभा कक्ष से लगभग देड़ गुना बड़ा है ये भवन देश की जनता को समर्बित है इसलिए लोकसभा और राज्यसभा में जनता के स्वागत के लिए विशाल दर्शक बीरगा का निर्मान किया गया है अत्याधनिक डिजिटल उकर्व दोनों सदनों की सुविधाओं को नया आयाम देते हैं यहां सदन की कार्रिवाही को विभिन भाशाओं में सुना और पढ़ा जा सकता है सदस्यों के लिए बायोमेट्रिक की सुविधा है वोटिंग के परिणाम और सदन की कार्रिवाही के प्रसारण के लिए विशाल मल्टी मीडिया डिस्पलेई आटोमाटिक क्यामरा कंट्रोल और कमान सेंटर का भी निर्मान किया गया है ये नया स्मार्ट भवन पूरी तरह से पेपरलेस है इस भवन के एक भाग में लोकसभा है दूसरे में राज्य सभा और इस भवन का केंद्र समर्पित है हर भारतिय को जिनके लिए सेंटरल फॉयर में बना है समविधान कक्ष जहां वे भारत में लोकतंत्र के अतीच से वर्तमान की यात्रा का अनुभव कर सकते है यहीं भारत के सम्विधान की डिजिटल प्रतिरूपी भी रखी गई है इसी सेंट्रल फॉयर में उपर की त्रिकोणिय छट से सूरी की किर्णे ब्रह्मांड का भ्रह्मन करते हुए पेंडियूलम क्लॉक पर गिरती है यह किर्णे बर्गत के पेड़ को नहलाती है और सदस्यों के लिए निर्मित कक्ष, पुस्तकाले, भोजन कक्ष में फैल जाती है आत्म निर्भर भारत के प्रतीक इस भवन के निर्मान में भारत के हर भागने अपनी भागीदारी निभाई है कहीं महराश्ट्र की सागौन की लकड़ी सजी है उनी से दोनों सदन में अशुक चक्र भी बना है कहीं राजस्थान का शांदार स्टोनवर्क कहीं उत्तर प्रदेश की कालीन बिची है कहीं त्रिपुरा की बैंबू वुट फ्लोरेंग वहीं सफेद मार्बल गुजरात से आया है एक भारत श्रेष्ट भारत की भावना से प्रेरित सभी वर्गों प्रांतों ने बिलकर बनाया है ये भवन ये भवन इको फ्रेंडली होने के साथ साथ भूकम्प रोधक भी है सत्रा सौ से अधिक दर्वाजे खिडकिया है साढ़े तीन किलोमीटर लंबे बिल्दिंग कोरिडोर्स है ये भवन विकास और विरासत का अद्भुत संगम है एक तरफ यहां सुरक्षा और सुविधा के लिए स्मार्ट फीचर्ज और स्मार्ट एक्सेस की विवस्था है वही भारत की प्राचीन कलाओं का अध्भुत एक ही करण भी है तो नया भवन आत्म निर्भर भारत के निर्मान का गवा बनेगा पुराने संसत भवन में देश की आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए काम हुआ तो नये भवन में 21 सदी के भारत की आकांचाये पूरी की जाएगी नये भारत के आत्म विश्वास को बढ़ाता विकसित भारत के संकल्प को गती देता ये है हम भारतियों का संसत भवन